तो दोस्तों, आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे का नाश्ता, जिसे बनाना बहुत आसान है। बच्चों के टिफिन में भी दे सकते हैं, ब्रेकफास्ट या डिनर में भी बना सकते हैं। हेल्दी होने के साथ-साथ टेस्टी भी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसके लिए आटा लगाएंगे। तो इसके लिए हमने एक बाउल ली है, इसमें हम ले रहे हैं दो कप गेहूं का आटा और साथ में हम डाल रहे हैं दो बड़े चम्मच बेसन। इससे टेस्ट अच्छा आएगा और क्रिस्पी बनाने के लिए हम इसमें डाल रहे हैं दो बड़े चम्मच सूजी। चाहे तो सिर्फ गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच नमक। थोड़ा सा हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल रहे हैं और अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें पानी डालेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। इनका हमें मुलायम आटा गूंथना है। तो देखिए आटे को हमने अच्छे से मिला लिया है। अब एक चम्मच तेल डालकर इनको अच्छे से गूंथ लेंगे, जिससे आटा चिकना हो जाए। तो देखिए आटे को हमने मुलायम रखा है, सूजी फूलेगी तो ये थोड़ी सख्त हो जाएगी, तो इसे हम रेस्ट के लिए रख देते हैं। अब नाश्ते की फिलिंग बनाने के लिए हमने गैस पर पैन रखा है, इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। तेल गरम हो गया है तो हम इसमें डाल रहे हैं एक छोटा चम्मच जीरा, एक इंच अदरक को हमने ग्रेट करके ली है। इनको हम हल्का भून लेंगे। हल्का भून जाने पर हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अब प्याज को हल्का ट्रांसलूसेंट होने तक भूनेंगे। प्याज को हमने एक मिनट तक भून लिया है और अब हम इसमें डाल रहे हैं एक कप कद्दूकस किया हुआ गाजर और आधी शिमला मिर्च को हमने बारीक काट कर ली है। और इसी के साथ हम डाल रहे हैं दो कच्चे आलूओं को कद्दूकस करके और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधा चम्मच आमचूर पाउडर। सब्जियों में आप बीन्स, गोभी, मटर भी ले सकते हैं, जो आपको पसंद हो। इनको हम अच्छे से मिलाएंगे और हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक भूनेंगे, जिससे सब्जियों का मॉइस्चर निकल जाए और सब्जियों में क्रंच भी बना रहे। सब्जियां अच्छे से भुन गई हैं तो अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। हमने एक छोटा चम्मच नमक लिया है और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस ऑफ करके इनको प्लेट में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए। इधर आटा भी अच्छे से सेट हो गया है तो इनको एक बार और मसल कर चिकना कर लेंगे। और अब हम इसमें से एक लोई तोड़ेंगे, जैसे रोटी के लिए बनाते हैं ना, उतनी ही बड़ी हमने ये लोई बनाई है। अब इसे सूखे आटे में लपेटकर बेल लेंगे। और देखिए इसको हमने रोटी जितनी बड़ी और पतली रखी है। और अब हम इसमें स्टफिंग भरेंगे। स्टफिंग आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं, ज़्यादा भी भरेंगे तो ये पराठे बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। तो इसमें हमने दो चम्मच भर के स्टफिंग ली है। इनको हम ट्रायंगल शेप में फैला लेंगे। देखिए इस तरह से। अब रोटी को एक तरफ से उठाएंगे और इसे इस तरह से एक के ऊपर एक फोल्ड करेंगे।
फोल्ड करने के बाद इसे किनारे के तरफ इस तरह से चिपका लेंगे और नीचे के साइड से भी हम इसे इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। इस तरह से पराठा बनाना भी आसान हो जाता है और बच्चों को सब्जियां भी भरपूर मिल जाती हैं। तो दोस्तों चलिए एक और तरीका हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं जो बहुत ही आसान है। तो बस रोटी बेलिए और इसके ऊपर लगाइए ये स्टफिंग। अब इसे दोनों तरफ से उठाते हुए इस तरह से चिपका लीजिए। अब ऊपर से हाथ से दबा दीजिएगा जिससे कि ये खुले नहीं, और इसे पलटकर हल्के हाथों से बेल लीजिएगा जिससे सब्जियां बराबर से फैल जाएं। इस तरह के पराठे बच्चों को बहुत पसंद आते हैं, तो सभी को हमने तैयार कर ली है। और अब हमने गैस पर पैन रखी है और इसमें हम डाल रहे हैं एक बड़ा चम्मच तेल। तेल को अच्छे से फैला लेंगे और अब हम इसमें ये पराठे डाल देंगे। चाहे तो इन पराठों को तवे पर सेक कर भी ले सकते हैं। इस तरह से पराठे थोड़े क्रिस्पी बनते हैं, तो हमने इनको दोनों तरफ से गोल्डन होने तक फ्राई कर लिया है। बाकी बचे नाश्ते को भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। और ये लीजिए तैयार हो गई बहुत ही स्वादिष्ट सब्जियों से भरपूर झटपट बनने वाला नाश्ता। इन्हें आप बच्चों की टिफिन में दीजिए, बहुत पसंद से खाएंगे। और इस पराठे को आलू की स्टफिंग से भी बना सकते हैं। इन्हें आप दही, चटनी, अचार किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। ये टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी हैं। तो दोस्तों ट्राई करिए। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी और पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।